Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो दोस्तों इस video को प्लीज़ पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस video में हम बनाने वाले हैं cycle के लिए handguard, क्योंकि आपका बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि प्लीज़ सर handguard बनाकर दिखाइए। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने handguard को बनाने के लिए इस टाइप का बाइक जो वाइज़र होता है फ्रेंड्स, उसमें का ऊपर का जो विंडशील्ड होता है ये मैंने ले लिया है। और ये दोस्तों आपको बाइक सर्विस की दुकान में मिल जाएगा, पुराना आपको लेकर आना है। तो फ्रेंड्स इस टाइप का आपने देखा होगा फैशन प्रो बाइक के ऊपर यह विंडशील्ड लगा होता है। तो यह ना मिले तो फ्रेंड्स आप इस टाइप का बजाज वगैरह बाइक का भी विंडशील्ड का यूज़ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये आपको फ्री में मिल जाएगा बाइक सर्विस की दुकान पर, क्यों क्योंकि ये विंडशील्ड जो है उनका कोई काम नहीं आता फ्रेंड्स, और वे इसे फेंक देते हैं। तो आप उसे मांग कर ले आ सकते हो इस टाइप का। अब दोस्तों इसे handguard बनाने के लिए आपको इसे सेंटर पॉइंट से सिक्स सेंटीमीटर का एक टुकड़ा कट कर बाहर निकाल लेना है। तो इसे कट करने से पहले आप फ्रेंड्स इसका सेंटर पॉइंट निकाल लीजिए। यहाँ पर मैं थ्री इंच पर सेंटर पॉइंट निकाल लिया हूँ। और ऊपर साइड का फ्रेंड्स यह ट्वेल्व इंच लंबा है, तो हमें छः इंच पर मार्किंग करने के बाद दोस्तों आप बड़ी आसानी से इसका सेंटर पॉइंट निकाल सकते हो। इसके बाद दोस्तों आपको सेंटर पॉइंट से बाहर की ओर थ्री सेंटीमीटर लेकर आपको इस टाइप से ऊपर के नीचे ऊपर से नीचे इस टाइप का लाइन खींच लेना है। इसी टाइप से फ्रेंड दूसरे साइड पर भी थ्री सेंटीमीटर सेंटर पॉइंट से लेकर आप इस टाइप का लाइन ड्रॉ कर दीजिए ऊपर से नीचे। तो बीच का गैप बनेगा दोस्तों वह सिक्स सेंटीमीटर का इस टाइप से होगा। तो आपको दोस्तों इस पीस को हमें कट करके निकाल लेना है। तो इसे काटने के लिए आप दोस्तों हेक्सा ब्लेड का यूज़ कीजिए और इसे यूज़ करते समय फ्रेंड्स आप केयरफुल रहिए, क्योंकि हेक्सा ब्लेड से काटते समय फ्रेंड्स हेक्सा ब्लेड कभी-कभी फिसल जाता है और हमारे हाथ वगैरह को लगने पर फ्रेंड्स वहाँ पर चोट भी लग सकता है। तो आप इसे आराम से कट कीजिएगा और कटने के बाद हमें इसके एजेस को सैंड पेपर से घिस कर स्मूथ करना है, क्योंकि फ्रेंड्स इसके एजेस जो है काटने के बाद शार्प हो जाते हैं, तो हमें उसे घिस कर स्मूथ कर लेना है ताकि हमें चोट वगैरह ना लगे। तो आप इस टाइप से सैंड पेपर से स्मूथ कर दीजिए। और दोस्तों मैं इसके किनारे को थोड़ा अच्छा दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, तो यहाँ पर मैं इसमें मार्किंग कर दूँगा इस टाइप से, देख सकते हो। तो हमें दोस्तों इसे थोड़ा कट करके नीचे की ओर मोड़ देना है। तो मैं इसे जल्दी से हेक्सा ब्लेड से कट कर लेना हूँ। और ध्यान रखना है फ्रेंड्स आपको इसे को पूरा कट नहीं करना है, बस हाफ ही कट करना है। तो हमें इस टाइप से दोनों पीसेस पर कट कर लेना है हेक्सा ब्लेड से। तो इसे कट करने के बाद दोस्तों हमारा जो किनारा है वो इस टाइप का दिखाई देगा। और मैंने इसे पूरा नहीं कट किया है, थोड़ा सा इसमें मैंने रख दिया है। तो इसे आप इस टाइप से प्लायर की मदद से नीचे की ओर मोड़ दीजिए इस टाइप का। तो आप इसी टाइप से दूसरे साइड को भी, दूसरे यानी handguard को इस टाइप से मोड़ कर आप इसे डिजाइन दे सकते हो। तो फ्रेंड्स इस टाइप से आप इसे डिज़ाइन दे सकते हो। दोस्तों आप इसे किसी भी टाइप का डिज़ाइन दे सकते हो, वो तो बिल्कुल आपके ऊपर है। तो दोस्तों आप इसका लुक जो है पहले से अच्छा दिखाई दे रहा है, देख सकते हो। फ्रेंड्स इस handguard को cycle में लगाने के लिए हमें कनेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी और उस कनेक्टर को बनाने के लिए पहले फ्रेंड्स आपको cycle के पास जाकर कुछ मेजरमेंट ले लेना है। तो दोस्तों आपको इस handguard को इस हैंडल से जितनी दूरी पर रखना है उसी हिसाब से आपको इस पट्टी को कट करना होगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने इसे 12 सेंटीमीटर लंबा रखा है और बीच का गैप जो है 2.2 सेंटीमीटर का है, देख सकते हो। तो आपको इसी अनुसार से आपको इस कनेक्टर को कट कर लेना है। तो इसे बनाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर पीवीसी सीट ले रहा हूँ और इसका लंबाई है फ्रेंड्स वह पंद्रह सेंटीमीटर का है और चौड़ाई जो है 3.5 सेंटीमीटर का है। तो आप इस टाइप से पीवीसी सीट के पीसेस कट कर लीजिए और बीच में होल बनाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पास 2.2 सेंटीमीटर का सर्कल दोनों पट्टी पर आपको बना लेना है। और दोस्तों इसका जो डायमीटर है वो वो आपको cycle के हैंडल के डायमीटर के अनुसार ही रखना है। तो आपको इसमें दोस्तों एक होल बनाना पड़ेगा, दोनों पट्टी पर एक एक होल करना है। तो इस होल को बड़ा करने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पास कैंची का यूज़ कर रहा हूँ। आपके पास Drill Machine है तो उससे भी आप 2.2 सेंटीमीटर का यहाँ पास होल कर सकते हो। तो इस टाइप से आप इजीली सीजर से भी होल कर सकते हो दोस्तों। और होल करने के बाद आप इसे सैंड पेपर से स्मूथ कर दीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने इसे 15 सेंटीमीटर लंबा रखा है, लेकिन हमें इसका 12 सेंटीमीटर की ज़रूरत पड़ेगा। तो फ्रेंड्स बाकी थ्री सेंटीमीटर जो है उसका हम बाद में यूज़ करेंगे, आपको बाद में पता चल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इस थ्री सेंटीमीटर को हमें ऊपर की ओर मोड़कर एक एल शेप में बना लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप थोड़ा सा इसे हीट दीजिए पीवीसी सीट को, उसके बाद आप इसे 90 डिग्री पर इस टाइप से ऊपर की ओर मोड़ दीजिए। तो ऐसा करने से फ्रेंड्स जब हम इसे handguard पर चिपकाएंगे तो इससे हमें और भी ज़्यादा मजबूती मिलेगा और ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग बनेगा या handguard. तो इसी टाइप से आपको दूसरे पीस को भी मोड़ देना है और मोड़ने के बाद दोस्तों आपको इस टाइप से दिखाई देगा यह पीस। तो दोस्तों आपको इससे ज़्यादा मोटा पीवीसी पाइप का मिल जाता है तो आप इस टाइप का पीस को और भी ज़्यादा मजबूत बना सकते हो। तो दोस्तों आपको पीवीसी सीट बनाने के लिए सबसे पहले पीवीसी पाइप को बीच से कट कर दीजिए और उसके बाद गैस स्टोव पर रख कर उसे थोड़ा हीट देकर किसी भी फ्लैट सरफेस पर दबा दीजिए। उसके बाद आपका जो पीवीसी सीट है वो बनकर रेडी हो जाएगा। तो इसे चिपकाने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर ग्लू गन का यूज़ किया हूँ, जो आपको ग्लू गन का यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आप फेविक्विक का यूज़ कीजिए या एयर डाइट का, या ये सब ना मिले तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर एमसील का भी यूज़ कर सकते हो। तो लेकिन फ्रेंड्स मैंने इसे ग्लू गन से चिपकाया है तो यह बाद में निकल भी सकता है। तो इसे और भी मजबूत करने के लिए मैं यहाँ पास कुछ इस टाइप का स्क्रू लगा दूंगा छोटे छोटे साइज का। तो यहाँ पास मैंने ऑलरेडी होल कर दिया है, तो मैं उस होल पर सिंपली स्क्रू को इस टाइप से कस कर इसे और भी ज़्यादा मजबूत बना दूंगा। तो आपके पास स्क्रू है तो फ्रेंड्स आप इस टाइप से भी कर कर उसे और भी ज़्यादा मजबूत बना सकते हो। तो इस टाइप से देख सकते हो मैंने बहुत ज़्यादा इसे मजबूत कर दिया है और यह चलाते समय ज़रा भी इधर उधर हिल कर टूटेगा नहीं। तो इस टाइप से आप बना दीजिएगा। तो दोस्तों अब हमें इसे आगे से भी थोड़ा सपोर्ट देना होगा। तो इस सपोर्ट देने के लिए मैंने यहाँ पास एक क्लिप बनाया था, देख सकते हो। तो इस क्लिप को बनाने के लिए दोस्तों आपको पीवीसी सीट की ही ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पास मैंने 12 सेंटीमीटर लंबा पीवीसी सीट लिया है और इसका मोटाई जो है फ्रेंड्स वह 1 सेंटीमीटर का है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसे थोड़ा हीट देने के बाद सेंटर पॉइंट से इसे ऊपर की ओर इस टाइप का मोड़ देना है। और मोड़ने के बाद दोस्तों आप फिर से थोड़ा ऊपर साइज को मोड़ने के बाद आप इस टाइप का आकार दे दीजिए। ऐसा करने से फ्रेंड्स इसे चिपकाते समय हमें ज़्यादा सरफेस मिलेगा और ज़्यादा मजबूती से चिपकेगा। तो फिर से हमें दोस्तों ऊपर साइड को थोड़ा हीट देने के बाद उसमें सिंपली पेंसिल वगैरह को घुसा देना है ताकि यहाँ पास एक गैप बन सके। तो आप देख सकते हो दोस्तों मैंने इस टाइप से दो क्लिप बना लिए हैं सेम टाइप से। तो आप इसी टाइप से बनाइएगा फ्रेंड्स। और इसे लगाने के लिए दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ स्क्रैचेज कर दिए हैं ताकि मजबूती से चिपक सके और ज़्यादा पकड़ मिले। तो यहाँ पर मैं एक इंच ऊपर में इसे क्लिप को लगा रहा हूँ दोस्तों, देख सकते हो। तो यहाँ पर आपको ग्लू गन का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है क्योंकि ग्लू गन जो है बाद में निकल जाएगा। मैं इसे बाद में मजबूत कर दूंगा स्क्रू लगाकर। आप यहाँ चिपकाने के लिए फेविक्विक या एयर टाइट या फिर एमसील का भी यूज़ कर सकते हो। इन सभी से फ्रेंड्स वह ज़्यादा मजबूत बनेगा। और इसके ऊपर को फ्रेंड्स आप इस टाइप से होल कर दीजिए, एक ही होल करना है ताकि हम इसे ब्रेक के पल पर अच्छे से लगा सकें। तो यहाँ पर हमें एक स्क्रू लगाकर ब्रेक केबल पर कसना होगा। तो आप इसी टाइप से बनाइएगा फ्रेंड्स, नहीं तो आपका जो हैंड गार्ड है वह चलते चलते सेक होगा तो फ्रेंड्स वह इजीली टूट जाएगा, जिससे आपका नुकसान भी हो सकता है। तो ये अच्छा नहीं दिख रहा है तो फ्रेंड्स हमें इसे अच्छा दिखाने के लिए मैं इसमें पेंट कर दूंगा। तो इसे मैं ब्लैक पेंट कर रहा हूँ, आप अपने अनुसार इसे पेंट कर सकते हो। और फ्रेंड्स हमने इस वाइज़र को पुराना ही ख़रीदा था तो इसमें कुछ स्क्रैचेज हैं बड़े बड़े, देख सकते हो। दोनों हैंड गार्ड पर इस टाइप के स्क्रैचेज हैं। तो इस स्क्रैचेज को ढकने के लिए दोस्तों मैं यहाँ पर रैपिंग करूँगा और इस टाइप का रैपिंग स्टिकर आपको नंबर प्लेट वगैरह बनाया जाता है फ्रेंड्स, उस शॉप पर आपको इजीली मिल जाएगा। तो आप वहाँ से ख़रीद कर लाकर इसमें चढ़ा सकते हो। इस टाइप से रैपिंग करने के बाद दोस्तों हमारा जो handguard है वो बहुत शानदार दिखाई दे रहा है। यहाँ पर दोस्तों आप किसी भी कलर का रैपिंग कर सकते हो, आप चाहो तो यहाँ पर अपना नाम वगैरह भी लगा सकते हो। और फ्रेंड्स इसके लुक की बात करें तो फ्रेंड्स इसका लुक जो है बहुत औसम है और मार्केट में मिलने वाले handguard की तरह ही दिखाई दे रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हमें इसे cycle पर इंस्टॉल कर लेते हैं। तो इंस्टॉल करने के लिए दोस्तों आपको सिंपली इस होल को cycle के इस जगह पर इस टाइप से लगा देना है और अंदर की ओर प्रेस कर देना है, देख सकते हो। और इसको होल को आपको करेक्ट साइज रखने की कोशिश करना है फ्रेंड्स, ताकि यह ज़्यादा ढीला ना हो और ज़्यादा मजबूत लगे। तो इस टाइप से दोस्तों आप क्लिप को ब्रेक के भर के जो नट होता है फ्रेंड्स उस पर लगा दीजिए प्रेस कर कर। और इसे सिक्योर करने के लिए यहाँ पर मैं स्क्रू और एक नट का यूज़ कर रहा हूँ, तो मैं इसे सिंपली लगा कर यहाँ पर टाइट कर दूँगा ताकि कोई इसे चुरा कर न ले जा सके। तो इसी टाइप से दोस्तों आपको दूसरे साइड का भी लगाना है। अगर फ्रेंड्स आपको यह video अच्छी लगी हो तो video को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑल पर ज़रूर से प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने इस टाइप से इंस्टॉल कर दिया है। तो दोस्तों अगर आपका कोई भी क्वेश्चन होगा तो मुझे कमेंट कर कर भी बता सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों इंस्टॉल करने के बाद जो है हमारा cycle जो है बहुत औसम दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर दोस्तों जो होल किए थे वो अगर बड़ा हो जाता है तो आप इस टाइप से नट, इस टाइप का स्क्रू लगाकर इसे मजबूती से लगा सकते हो। मैंने ऐसा ही दोनों साइड पर किया है फ्रेंड्स, ताकि यह और भी ज़्यादा मजबूती से लग सके। तो इस टाइप से आप इसे इंस्टॉल कीजिएगा फ्रेंड्स cycle पर। और इस cycle को अगर modification करना चाहते हो तो दोस्तों मेरे चैनल पर एक video है modification की, आप उसे देखकर इस टाइप से cycle को मॉडिफाई कर सकते हो। आई होप फ्रेंड्स यह handguard की video आपको अच्छी लगी होगी तो video को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर ज़रूर से क्लिक कीजिएगा। तो दोस्तों अपना कीमती फीडबैक जो है मुझे ज़रूर से दीजिएगा ताकि मैं अपने video को और भी अच्छा बना सकूं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी इंटरेस्टिंग video में, तब तक के लिए बाय।